नौमे गुरु श्री गुरु तेग बहादर जी दे 400 साला प्रकाश पुरुबनी समर्पत हुन द्या एक बास यात्रा आज अम्रिसर्टो रमाना हुई इस बास यात्रा राही संक्तानू पंजाब अते दिल्ली दे वाखवाक गुरु अस्थान ना दे दर्शन करवाई जानके पंजाब दे सरहन चपड चड़ी तो हुन द्या एह संगत बॉर्डर उत्ते बैठे किसाना नाल पी मुलाकात करेगी उस्तो बाद गुरु द्वारा सीस गंज साहिव विखे नत्मस्तक होगी पंजान की ते ने अते भूणा सी डेरा बाबा नानक जा रहे हैं गुर्दास नगलगडी जा रहे हैं बाबा बकाड़ा शामनों विश्राम करांगे अते उस्तो बाद सुबाद चलके असी चपड़ चिडी अते सरहांद फतेगर साब अते हो रस्ते देविच बड़े ते उना कसाना दा सिकारशीर कसाना दा भी सिल्मान करांगे अते उस्तो बाद शीज सकांज गुर्दोरा साथ भी मार्च नू सवेरे 10 वजे दिवान सजण गे उते समागव होंगे अते बाबा बंदा सिंग बहादर जी दे शियिदी स्थान महरोली विखे उते जिते गास स जिनना ने 700 सालां दे मुगल साम राज़ दा कात्मा कीता है उस महान जो दे जनायलू जाद करते हुए अधे गुरू तेक बहादर जी हिंद दी चादर उना दी कुर्बानी लासानी कुर्बानी नू शर्दा सितकार पेंट करती हुई है यत्रा रवाना हुई है रखवात हुँ रखवत हो अते दिली कंज घुडवर्दवार जाके उथे समापती होगी बाबा पुपेदर स्झ जी पटैडे वाड़े माबा जुगिदर स्झ जी नहेंक मुखी बाबा तरसेम संग जी बाबा रामपाल जी बाबा लमें जट पुरे आड़े सन्त बाबा बल पोला सेंग जी साड़े बड़े प्राणे मित्तर ने ट्रांस्पोर्टर ने ते एना ने जथे दा स्वागित कीता है। मैं एना दा भी विशेश तौरते तानवात करदा वाईगुर जी का खालसा शिरिवाईगुर जी की पते है। झालसा शिरिवाईगुर जी की पते है।